हलो बच्चो तो कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ आप सब स्वस्त हैं मस्त हैं और व्यस्त हैं अपने अपने जिन्दगी में तो आज हम भहत important topic के बारे में discussion कर रहा है topic आपको screen पर दिखरा होगा और ये topic हम basically कली start कर दिये थे इसके एक type को हमने कर discuss भी कर लिया है और उस type का नाम था call by value method यानि कि किसी function में किसी user defined function में caller function से values को कैसे भेजते हैं इसके बारे में हमने कल discussion किया था और आज हम उसी का दूसरा पार्ट यानि कि pass by reference या call by reference के बारे में discuss करेंगे details में तो थोड़ा सा हम पहले revise कर लेते हैं कल के topic के बारे में उसके बाद हम आज का ये topic है pass by reference इसके बारे में बात करेंगे so basically call by value या फिर pass by value ऐसा type है एक ऐसा process है जिसमें हम अपने caller function से values को अपने user defined function पर copy करते हैं यानि कि actual parameter से data को हम अपने formal parameter में copy करते हैं लेकिन जब बात आता है एक important बात और कि उसमें हम जब अपने data को copy करते हैं actual to formal में तो अगर formal parameter में कोई भी changes होती है तो उसका reflection है वो आपको actual parameter में देखने के लिए नहीं मिलता है लेकिन जब बात करते हैं path by reference method का तो इसमें क्या करते हैं कि हम अपने actual parameter के data को copy नहीं करते हैं अपने formal parameter में बलकि हम अपने actual parameter के reference को यानि कि address को copy करते हैं अपने formal parameter के variables के पास तो यहाँ पर एक important बात आता है कि आप चाहे उसका data send करो या फिर उसका address क्या फरक है मेरे दोस्त बहुत फरक है पहला फरक तो भाई सबसे important यह कि हम data को नहीं उसके address को pass कर रहे हैं दूसरी बहुत important बात यह कि हम अगर माल लें कि formal parameter में कुछ भी changes करते हैं तो उसका reflection हमें उसके actual parameter में देखने के लिए मिलेगा बिलकुल यही इसका सबसे important और fundamental difference है pass by value और pass by reference के पीच में pass by reference में क्या होता है कि हम एक address को send करते हैं actual parameter से formal parameter के पास या यूं कहें कि हम एक ही memory को share करते हैं actual parameter से भी और उसी memory को share करते हैं formal parameter से भी तो अगर मान लीजिए उसी address में formal parameter भी store है और actual parameter भी store है तो हम अगर कुछ भी changes करते हैं अपने formal parameter में तो obviously बात है वही memory को address कर रहा है जिस memory में actual parameter store है तो उसका reflection definitely, definitely actual parameter में भी देखने के लिए मिलेगा तो यही कुछ concept है pass by reference का तो अगर इसका हम definitions के बारे में बात करें तो definitions के कुछ ऐसा होता है कि pass by reference is the process of passing the reference or address of actual parameter to the formal parameters in such a way that change made in the formal parameter will be reflected on the actual parameters तो यह कुछ definition है और इसका basic concept आपको मैंने बता ही दिया चलिए इसे एक छोटा सा example program के साथ समझते हैं फिर दुबारा हम उसी example program को अपने blue jay में run भी करेंगे और देखेंगे कि किस तरह का changes हमें देखने के लिए मिल रहा है let us example हम रे लेते हैं for example हमारे पास एक class create हमने किया है और उस class का नाम देते हैं reference so basically reference जो है वो हमारा यहाँ पर class है और इसके अंदर में हम एक छोटा सा method create करेंगे method हमारा है void change void का मतलब return हम नहीं करेंगे यहाँ पर जो भी हमारा result आने वाला है वो आपको उसी function के अंदर याने कि यहाँ पर जो हमारा function है change उस change नाम के function के अंदर में ही हम अपने result को print कर देंगे और इसके अंदर में हम जो parameter लिये हैं वो लिये हैं एक integer type का array variable b इसके बाद क्या कर रहे हैं कि यहाँ हम उस array variable का length find कर रहे हैं कि उस variable में कितने values store होंगे कितने elements store होंगे और फिर हम एक fault loop execute कर रहे हैं definitely array हम लिये हैं तो हमें fault loop execute करना पड़ेगा i equal to 0, i less than p and i plus plus तो यहाँ पर हमारे पास condition शुरू होता है i equal to 1 से और condition चलेगा i less than p तक जितना भी length होगा उससे कम तक हमारा जो execution है वो होगा इसके अंदर में करके आ रहे हैं कि b of i is equal to b of i plus 2 यानि कि हमारा जो array variable है उसके जितने भी elements है बारी बारी से हर इक element को हम 2, 2 increase कर जाएंगे 2 steps increase करते जाएंगे अगर मेरा first index में array का first index में suppose कर ले कि array का first index में हमारे पास value है 10 तो initially 10 है तो जब यहां execute कर जाएगा तो वही index में value कितना हो जाएगा 10 से हटके हो जाएगा 12 तो कुछ इस तरह से हम लोग यहां पर change कर रहे हैं अपने array को इसके बाद हम अपने array को print कर देंगे मतलब कि system.out.print after change change करने के बाद मेरा value कितना हो रहा है तो इसके लिए again हम एक loop चलाएंगे और again हम वह आपर print कर देंगे अपने array variable को और हमारा method हो जाएगा इसके बाद close I hope यहां तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए तो इसके बाद क्या करेंगा देखें next हम करेंगे अपना एक main method create करेंगे public static void main और main method create करने के बाद इसके अंदर में हमें बनाना होगा अपना जो यह reference class है इसका एक object तो reference ob is equal to new reference मतलब यहां पर जो ob है यह मेरा object variable है किस class का तो यह reference नाम का जो मेरे पास class है इस class का यह object variable है well very good इसके बाद हम क्या करेंगे इसके बाद हम यहां पर एक variable ले रहे है integer type का array variable जिसमें कुछ element समलेंगे जिसे हम pass करेंगे exactly उस value को pass नहीं करेंगे वो value जिस address को belong कर रहा है उस address को pass करेंगे very good इसके बाद क्या हो रहा देखें कि हम यहां पर एक message print कर रहे है function argument after function call मतलब कि मेरा जो भी value होगा वो function call होने के बाद कितना होगा उसको हम यहां पर print कर रहे है तो print करने के लिए integer i equal to 0 i less than a dot length जो भी मेरा इस array का length है उसको हम यहां calculate कर रहे है और वहीं तक मेरा array execute होगा जैसे कि यहां पर हम लोग किये थे integer p equal to b dot length यहां already हम निकाल लिये थे और फिर हम उस p को use किये दें यहां पर लेकिन यहां क्या कर रहे हैं यहां हम calculate ही कर रहे हैं इसके बाद क्या होगा इसके बाद का काम होगा simply हम अपने array variable यानि की a को print कर देंगे और यह जो print होगा इसके बाद हम अपने main method क्लोज करेंगे और अपना class क्लोज हो दिया अब इस पूरे concept को समझते हैं कि यहां पर हो क्या रहा है basically तो यहां पर हम एक variable create किये हैं b नाम का तो let us suppose कि हमारे पास एक b नाम का variable हम आपर create कर लिये हैं और इसके अंदर में फिलाल values नहीं रखे हैं और यहां पर कुछ executions वगरा हो रहा है क्या execution हो रहा है उसके बार हम हम बात करेंगे लेकिए उसके पहले एक बात देख ले कि यहां पर जो हम a नाम का variable लिये है यह a नाम का जो variable लिये है इसके अंदर हमें कुछ values को store किया गया है 2, 4, 8, 6 and 15 बिलकल सही बात है अब क्या करेंगे कि हम ये A को send कर रहे है इस A को हम लोग send करेंगे यहां पर एक चीज छुट गया है हम लोगों से और वो चीज क्या है मैं आपको दिखाता हूँ यहां पर आपको एक data, एक statement लिखना होगा और वो statement कुछ ऐसा है कि ob. हमारा जो function है change हम function call ही नहीं किये हैं और इसके अंदर में हम अपने जो data है अपना variable उसे हम वेज रहे हैं basically हम variable नहीं भेज रहे हैं उसका address वेज रहे हैं क्योंकि यहां पर हम लिखे हैं a और a क्या है एक array है और एक array में एक element तो होता नहीं है बहुत सारे element होता है तो basically हम यहां पर लिखे हैं a को send कर रहे हैं देखें यहां पर हम दो a को send कर रहे हैं a is what a is the address a is the address of the array elements 2, 4, 8, 6, 15 तो address को हम pass कर रहे हैं किसके पास इस function के पास जो मेरा array है इसके पास तो इसके बाद अब जो execute करेंगे तब क्या होने वाला है उसे समझते हैं तो यहां पर हमारे पास जब यह हम value को भेज देंगे b के पास तो initially तो a के पास क्या क्या है a के पास तो हमारे पास है 2, 4, 8, 6, and 15 लेकिन जब एक address को हम send कर दे रहे हैं अपने इस variable के पास तो यहां पर हो जा रहा है b equal to b equal to यह सेम आ जाएगा 2, 4, 8, 6, and 15 बहुत असान है कोई दिक्कत नहीं है हमने a को send किया यानि कि a के memory को send किया और a के memory में जो भी store था वो चला गया b के पास अब यहां पर हम क्या कर रहे है कि यह loop चला रहे है और इस loop में क्या हो रहा है i equal to initially 0 तो जब 0 हो रहा है तो हम क्या कर रहे है b of 0 यानि कि i है इसलिए 0 equal to b of 0 plus 2 तो इस b के 0 number index में क्या है तो 0 number index यानि कि पहला number यानि कि 2 है तो हो जाएगा 2 plus 2 equal to 4 तो b के पास एक नया हमारे पास element का series आएगा that is पहला आएगा 4 वैसे ही जब i का value हो जाएगा 1 तो हम लिखेंगे b of 1 equal to 1 number में 4 है तो हो जाएगा 4 plus और हमारे पास जो यहाँ पर 2 है यह 2 add हो जाएगा तो हो जाएगा 6 तो नया element आगिया 6 इस तरीके से जब i का फिर 2 होगा तो 8 plus 2 10 हो जाएगा फिर 6 plus 2 18 हो जाएगा और 15 plus 2 17 हो जाएगा यह कुछ हमारा a का value होने वाला है इसके बाद क्या करेंगे जैसे यह changes आपको दिखेगा न तो यही same change आपका a में भी देखने के लिए मिलेगा याने कि यहाँ पर भी जो आपका 2, 4, 8, 6, 15 है यह हो जाएगा 4, 6, 8 4, 6, 10 4, 6, 10 and यहाँ हो जाएगा आपका 8 और यहाँ हो जाएगा 17 यह same चीज़ आपको दिखेगा a में भी क्यों क्योंकि हमने a का address भेजा था इसको और a का जो मेरा address है इस address को एक्वान यूज कर रहा है यह पहले address था a का लेकिन अब इसको हम किसको share कर दिये हैं अब हम इसको b को share कर दिये हैं यानि कि इस address को आप a भी यूज कर रहा है इसी address को आप b भी यूज कर रहा है यानि कि आपका जो भी changes होगा इसके b में 4, 6, 10, 8, and 17 यही same change obvious ही बात है आपको पहला बाला में भी दिखने के लिए मिलेगा 4, 6, 10, 8, and 17 क्योंकि एक ही memory में दोनों variables को यूज हो रहा है तो एक variables में value change होंगे तो obviously बात है same changes आपको जो है पहले बाला variable में भी दिखने के लिए मिलेगा because here we share the address of the the address of the variable so यह उसका basic और fundamental concept है किसी भी pass by reference के process का जहां हम किसी भी जहां पर हम किसी भी actual parameter के address को stand करते हैं अपने formal parameter के पस formal parameter में जो भी changes होता है उसका सीधा reflection हमें उसके actual parameter में भी दिखने के लिए बिलता है आप देगी बारे हो यहां पर हमने B में changes किया लेकिन उसका reflection जो है आपको A में दिखे रहा है तो अब हम इसी पूरे चीज को हम इसी पूरे concept को हम समझने वाले है Blue Jay के help से practically तो जैसे कि देख रहे हैं हम लोग आ चुके हैं अपने Blue Jay के screen पर और यहां हम सबसे पहले class create कर लेते हैं class का नाम दे देते हैं reference right reference नाम का class हम बनाते हैं और इस reference नाम के class को हम double click करके open करेंगे तो जैसे ही open हो गया तो इसमें कुछ unwanted जो values हैं इसे हम control A और backspace के help से हटा देंगे इसके बाद हम यहां पर class create करेंगे वही जो class हमने आब नाम दिया था reference and इसके अंदर में हम एक simple method create करने वाले हैं void change नाम का method और इसके अंदर में हम लिख रहे हैं integer b और एक array type पर variable create कर रहे हैं और फिर यहां पर हम एक variable लेने वाले हैं integer p equal to b dot length find करने के लिए इसके बाद क्या करेंगे कि हम एक loop execute करेंगे for int i is equal to 0 i less than p and i plus plus और इसके अंदर में क्या करेंगे कि b of i is equal to b of i plus 2 हम हर बार उसके elements को two steps increase कर रहे हैं और इसके बाहर में हम print कर रहे हैं system dot out dot print alan अंदर लिखेंगे हम लोग कि after तो after change हमारे पास क्या है तो उसको print करने के लिए after change यानि कि हमारे पास जो execution हो जाएगा जो भी changes होंगे उसके बाद हमारा value कितना होगा उसको print करेंगे तो उसके लिए हम यहां से इसको copy कर लेते हैं और copy करके मैं इसे paste करता हूँ यहां पर और simple इसके बाद क्या करेंगे हम public static void main create करेंगे और इसके अंदर लिखने वाला है string rgs and इसके बाद क्या होगा reference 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 and इसके बाद क्या करेंगे हम यहां पर एक array type का variable लेंगे integer a is equal to 2,4,8,6,15 reference जो हम अल्रीडी अपने प्रोग्रामिंग में लिये थे sample example में और इसके बाद क्या करेंगे इसके बाद हम अपने object variable के help से अपने function को call करेंगे और फिर यहां पर अपने array variable को यानि का array variable का address को पास कर देंगे अब पास करने के बाद क्या होगा यहां पर हमें एक message प्रिंट करने वाले हैं कि after function execution function execution function के execute करने के बाद हमारा क्या होने वाला है function execute करने के बाद क्या होगा उसे हम देखेंगे तो उसके लिए हमें एक look चलाना होगा मैं यहां से इस look को copy कर लेता हूँ और यहां पर मैं print करता हूँ और यहां जो p लिखा हुआ है इसके जगा पर मैं लिखूँँगा a.length हम length find कर रहे हैं इपर और यहां हम print कर रहे हैं a of i को तो यह हमारा overall concept हो गया जहां पर हमने अपने function create किया उसमें हमने address पास कर दिया और हमने उसमें execution के बाद जो result हो रहा है उसको हम print भी करती है क्लिए कुछ error आ रहा है reached यहां पर हमारे पास कुछ error बता रहा है क्योंकि यहां क्योंकि यहां पर एक bracket missing है लेकिन अब no syntax error इसे मैं close करता हूँ और इसे मैं execute करता हूँ और यहां देखते हैं कि after change जो है 4, 6, 10, 8, 17 यहां भी 4, 6, 8, 10, 8, 17 पहला वाला जो है वो कौन सा है वो B का जो है variable का value है दूसरा वाला जो है वो A का value है तो हमने यहां पर B को change किया लेकिन उसका reflection आपको A में दिख रहा है तो pass by reference जो है वो कुछ यही बताता है कि हम अगर अपने formal parameter में changes करते हैं तो उसका reflection आपको उसके actual parameter में दिखने के लिए मिलता है तो I hope आपको आज गए यह वीडियो समझ में आया होगा इसमें बताए गया सारे concept आपको समझ में आया होगे और यह practical करके मैंने दिखाया यहां भी आपको कोई problem नहीं होई चाहिए तो अगर वीडियो पसंद आया है तो दिल से like करिएगा आपने दोस्तों के सारे शेयर करिए और अगर चैनल पे नई हो तो subscribe और bell icon जरूर प्रेस करें और मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में कुछ नई concept के साथ तब तक के लिए take care खुस रहें गुडबाई